भोजपुरी इंडस्ट्री में हर एक चीज़ पर विवाद हो सकता है, यहाँ तक कि बॉडी बनाने को लेकर भी विवाद हो सकता है। अब आप ही देख लीजिए कि भोजपुरी इंडस्ट्री के दो बड़े सुपरस्टार्स में बॉडी बनाने को लेकर किस कदर भिड़ गए हैं। वैसे बॉडी बनाने की दीवानगी ऐसी कि दिन में तकरीबन चार घंटे इन दोनों स्टार्स के तो जिम में ही बीतते हैं। आपको बता दें कि पवन सिंह के लिए जो लोग पवन सिंह को जानते हैं वो ये कहते हैं कि पवन सिंह जैसे ही फ्री होते हैं वो जिम करने लगते हैं और वो जिम के प्रति इतने ज़्यादा समर्पित हैं कि ऐसा कोई दिन भी नहीं है जो वो बगैर जिम गए अपना दिन वो काट लेते हों। यानी कि बगैर जिम में जाए हुए पवन सिंह को चैन नहीं है। खेसारी लाल यादव के लिए लोग कहते हैं कि खेसारी लाल यादव जहां जाते हैं पहले वो ये देखते हैं वहाँ जिम की कोई ना कोई व्यवस्था हो और, और ना हो तो जिम बैग को वो कैरी करना बिल्कुल नहीं भूलते। जी हाँ, अब ऐसे में इन दोनों स्टार्स की बॉडी आप देख लीजिए कि भोजपुरी इंडस्ट्री में पवन सिंह की बॉडी की एक अलग ही मिसाल है। लोग उन्हें अब यंगरी यंग मैन के रूप में जानने लगे हैं, तो वहीं खेसारी लाल यादव भी पीछे नहीं है। खेसारी ने भी अपने बॉडी पे बहुत ज़्यादा काम किया है और अब आप देख सकते हैं कि उनकी बॉडी भी वेल टोन बॉडी है। इन दोनों स्टार्स में से आपको किसकी बॉडी सबसे ज़्यादा अच्छी लगी, किसके सिक्स पैक एप्स और बाइसेप्स ने आपको ज़्यादा प्रभावित किया है, हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।